दोस्तों, मिश्री चीनी यानी रॉक शुगर ना एक अपरिष्कृत यानी अनरिफाइंड रूप है जिसका उपयोग भोजन और औषधीय प्रयोजनों के लिए किया जाता है। इसे ना गन्ने के रस और ताड़ के पेड़ के रस से बनाया जाता है। तो इसमें चीनी से कम मिठास होती है और ये आपको कई रूपों और आकारों में मिल जाएगा। तो वहीं मिश्री कई पोषक तत्वों के साथ ही आवश्यक विटामिन्स, मिनरल्स और एमिनो एसिड से भरपूर होता है। मिश्री ही ना एक ऐसी चीज़ है जो मुंह में जाते ही मिठास खोल देती है। अब इसमें औषधि गुण इतने अधिक होते हैं कि ना इसका उपयोग कई आयुर्वेदिक औषधियों में विशेष प्रभाव के लिए किया जाता है। और इसे खाने से कौन-कौन से नुकसान हमारे शरीर को होते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। जिसमें ना दोस्तों मिश्री में शीतलन प्रभाव होते हैं, इसीलिए सर्दी खांसी मतलब कोल्ड कॉफ का उपचार करते समय इसका केवल औषधि के रूप में ही आपको उपयोग करना है, नहीं तो आपकी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम ना बढ़ जाएगी, ठीक है। और हाँ दोस्तों, मिश्री में ना परिष्कृत चीनी की मात्रा ज़्यादा होती है जो मुंह में हानिकारक बैक्टीरिया के विकास में योगदान कर सकती हैं, जिससे दांतों की सड़न और कैविटीज़ हो सकती हैं। इसीलिए अगर आपको दांतों की सड़न की प्रॉब्लम पहले से ही है तो आप मिश्री का सेवन बहुत कम मात्रा में करें या फिर ना के बराबर ही करें। और ना यदि डायबिटिक पेशेंट है तो मिश्री खाने से बचना है, क्योंकि मिश्री में काफ़ी ज़्यादा शुगर होती है। ऐसे में डायबिटिक पेशेंट की शुगर बढ़ सकती है। मिश्री चीनी का ही एक कंटेंट होता है, इसीलिए आपको डायबिटीज़ में मिश्री नहीं खानी है। और जिस तरह से चीनी मोटापा बढ़ाने का काम करती है ना, उसी तरह से मिश्री भी मोटापा बढ़ाती है। वहीं बहुत अधिक मिश्री खाने से पेट संबंधी दिक्कतें भी होती हैं। इसीलिए पहले से ही आपका वेट गेन हुआ हुआ है या फिर आप डरते हैं कि आपका वेट बढ़ जाएगा, तो इसके लिए आप ना mishri khana अवॉइड करें, ठीक है। और हाँ, उच्च चीनी वाले खाद्य पदार्थ जैसे कि मिश्री ना रक्त शर्करा मतलब कि ब्लड शुगर के स्तर में तेज़ी से वृद्धि करता है। मिश्री के अत्यधिक सेवन से ना गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल की प्रॉब्लम उत्पन्न होती है। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल की प्रॉब्लम में पेट फूलने या फिर पेट में गैस की प्रॉब्लम होती है, जिससे हमें पाचन संबंधी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। इसीलिए अगर आपको पहले से ही गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल की प्रॉब्लम है तो आप mishri khana अवॉइड करें, ठीक है। और हाँ, मिश्री की तासीर बेहद ठंडी मानी जाती है, जिसके अधिक इस्तेमाल से ना हमारे शरीर का तापमान सामान्य से घट सकता है, जिससे हमारे स्वास्थ्य को नुकसान भी पहुंच सकता है। इसीलिए जब भी आप इसका सेवन करें तो हमेशा सीमित मात्रा में ही करें।